Privacy in the digital world. आपने फेसबुक यूज़ करते होंगे या फिर आप कोई और मल्टीमीडिया प्लेटफॉर्म यूज़ करते होंगे, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म यूज़ करते होंगे, तो वहाँ पे Privacy सेटिंग का ऑप्शन आता है। आप जीमेल यूज़ करते हो तो वहाँ पे भी Privacy सेटिंग का ऑप्शन आता है। तो वहाँ Privacy में क्या होता है कि वहाँ पे आपसे पूछता है कि आप कौन सी इन्फॉर्मेशन है जो लोगों के साथ शेयर करना चाहते हो, कौन सी इन्फॉर्मेशन है जो लोगों के साथ शेयर नहीं करना चाहते हो। फेसबुक पे आप तो ये भी ऑप्शन आ गया कि आप अपनी प्रोफाइल सेटिंग भी कर सकते हो कि आपकी प्रोफाइल फोटो कौन देख सकता है, कौन नहीं देख सकता है। तो यही चीज़ क्या है, Privacy कहलाता है। Privacy is a state in which one is not observed और disturb by other people. तो एक ऐसा सिचुएशन, एक ऐसी कंडीशन जहां पे आप ना ही किसी के द्वारा देखे जा सकते हो, ना ही आपको कोई डिस्टर्ब कर सकता है, तो उस स्टेट को, उस सिचुएशन को क्या कहते हैं, Privacy कहते हैं। आप अपने आप को एक कमरे में बंद कर लीजिए, ना आपसे कोई बात कर सकता है, ना आपके बारे में कोई जान सकता है कि आप क्या कर रहे हो, तो वही चीज़ क्या कहलाएगी, Privacy कहलाएगी। Privacy is the ability of an individual और group to keep away themselves from other group और इंडिविजुअल। यानी कि क्या है, Privacy एक एबिलिटी है जिससे कि आप या फिर कोई ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल किसी दूसरे इंडिविजुअल या फिर ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल से अपने आप को अलग रख सकता है, अपनी इंफॉर्मेशन को उनसे शेयर करने से बचा सकता है। तो that is called Privacy. तो आजकल डिजिटल प्लेटफॉर्म पे जो है ये ऑप्शन आपको जो है अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे ये ऑप्शन आपको मिलता है कि आप किसके साथ अपना डेटा शेयर करना चाहते हो, किसके साथ डेटा शेयर नहीं करना चाहते हो, कौन सी चीज़ें आप बताना चाहते हो, कौन सी चीज़ें नहीं बता सकते हो। जैसे कि आप फेसबुक पे, फेसबुक पे आपको जो है ये पता चल जाता है कि क्या डेट ऑफ बर्थ है, लेकिन जो ईयर होता है वो आप नहीं बताते हो, यानी कि वहाँ पे आपकी एज नहीं पता चल सकती है, या फिर जो है सिर्फ ये पता चलेगा कि हाँ आज आपका बर्थडे है, बाकी आप कब पैदा हुए थे, ईयर क्या था, वो सारी चीज़ें नहीं पता चलती हैं। तो ये चीज़ें Privacy में आती है। कौन सी फोटो किसके साथ शेयर करनी है, कौन देख सकता है, कौन नहीं देख सकता है। व्हाट्सएप में आप स्टेटस लगाते हो तो किसके, कौन स्टेटस आपका देख सकता है, कौन स्टेटस नहीं देख सकता, ये सब क्या है, Privacy सेटिंग ही कहलाता है। क्लियर। तो digital privacy क्या हो गया, digital privacy refers to the protection of an individual's information that is used और created while using the internet on a computer और पर्सनल डिवाइस। यानी कि जब भी आप किसी कंप्यूटर पे, किसी पर्सनल डिवाइस पे इंटरनेट का यूज़ करके कोई भी इंफॉर्मेशन आप उस पर अपना शेयर करते हो तो उसकी सिक्योरिटी को लेकर, उसकी प्रोटेक्शन को लेकर ही क्या कहलाता है, digital privacy कहलाता है। यानी कि अब जैसे आपको जीमेल यूज़ करना है, तो जीमेल यूज़ करना है तो आपको वहाँ पे अपना नाम, अपने जो है अलग-अलग डिटेल्स वहाँ पे फिल करनी पड़ती है। तो वो डेटा जो है किसी और के साथ शेयर ना हो, वो डेटा जो है सेफ रहे, सिक्योर रहे, तो वही चीज़ digital privacy कहलाती है। इसी तरीके से फेसबुक है, तो फेसबुक पे भी आप जो है बहुत सारी डिटेल्स आपको जो अपनी फिल करनी पड़ती है, अपना नंबर हो गया, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे शेयर करते हो, तो वो भी क्या है, वहाँ पे भी आप अपना personal data जो है शेयर कर रहे हो, तो वो भी जो है सिक्योर रहे, सेफ रहे, तो वही चीज़ digital privacy कहलाती है। आप ऑनलाइन ट्रांजेक्शन्स करते हैं, ठीक है, अमेजोन पे हो गया, फ्लिपकार्ट पे हो गया, तो वहाँ पे आप अपना क्रेडिट कार्ड नंबर डालते हैं, यहाँ तक कि जो कभी-कभी पिन मांगते हैं तो पिन भी डाल देते हैं, ओटीपी डालते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, अगर ये डेटा लीक हो जाए तो फिर आपका जो है काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है, आपकी Privacy खतरे में आ सकती है, यानी कि आपकी इन्फॉर्मेशन लीक हो जाएगी तो आपके बारे में सबको पता चल जाएगा और आपकी चीज़ें जो है उसका मिसयूज़ किया जा सकता है। तो that is called digital Privacy. क्लियर? आप, आप देखते होंगे बहुत सारे फ्रॉड होते हैं कि फ़ोटोज़ जो है, वीडियोज़ जो है लीक हो जाती हैं, फ़ोटोज़ जो है चोरी हो जाती हैं, किसी की चेहरा किसी की फ़ोटो में लगा के आप जो है उसको पब्लिश कर देते हैं या फिर जो है वो उसका गलत तरीके से इस्तेमाल होता है। तो ये सब क्या है? ये सब digital Privacy वहाँ पे नहीं हो पा रही है, यानी कि कहीं ना कहीं जो है आपका personal data जो होता है, आपका जो इन्फॉर्मेशन होता है वो लीक हो जा रही है और उसका मिसयूज़ किया जा रहा है। तो ये सब ना हो पाए इसीलिए डिजिटल, digital Privacy पे फोकस किया जाता है। आप देखते होंगे कि जीमेल पे आजकल टू, टू ऑथेंटिकेशन प्रोसेस आ गया है, फेसबुक पे भी टू वे ऑथेंटिकेशन है, यानी कि अगर आपको जीमेल लॉगिन करना है कहीं पे तो एक तो आपके मोबाइल पे ओटीपी आएगा, दूसरा तरीका जो है आप पासवर्ड फिल करेंगे, तो टू वे हो गया। क्लियर? तो जैसे ही मतलब कि दो बार जो है आप सिक्योरिटी चेक किया जा रहा है, जिससे कि आपका डेटा कहीं और मिसयूज़ ना हो सके। तो digital Privacy को और ज़्यादा इंप्रूव करने के लिए क्यों होता है digital Privacy फोकस क्यों किया जाता है? जिससे कि आप बेटर कंट्रोल कर सके अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे, and individual should be able to choose what space within their personal domain can be accessed by other and to control the manner, scope and timing of its exposure. यानी कि यहाँ पे आपको ये digital Privacy जो है आपको ये, आ, जो है सपोर्ट करता है इस चीज़ में कि आप चूज़ कर सको कि आपकी कौन सी इन्फॉर्मेशन है जो दूसरे देख सकते हैं, कब देख सकते हैं और किस टाइमिंग पे देख सकते हो, कितना देख सकते हैं। ये सारी चीज़ें आपके हाथ में जब आ जाती है तो वो चीज़ digital Privacy कहलाती है। क्लियर? आपने देखा होगा कि बहुत बार वेबसाइट यूज़ करते हैं आप, तो वहाँ पे आता है कि वी यूज़ कुकीज़। तो कुकीज़ क्या करता है, वो आपके इन्फॉर्मेशन को, आपकी एक्टिविटी को ट्रैक करता है कि आप उनकी वेबसाइट पे क्या सर्च कर रहे हो, कौन सा कीवर्ड यूज़ कर रहे हो, सारी चीज़ों को वो क्या करता है, ट्रैक करता है। तो वो भी क्या है, एक तरीके का कहीं ना कहीं Privacy इशू है, लेकिन वो आपसे बताता है कि कुकीज़ यूज़ किया जा रहा है और यहाँ पे आपका जो है ट्रैक किया जाएगा। अब वो आपके ऊपर है कि आप वहाँ पे यूज़ करना चाहते हो या फिर आप उस वेबसाइट को क्लोज करके कहीं और जो है दूसरी वेबसाइट पे जाना चाहते हो। तो digital Privacy कहने का मतलब है कि आपकी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन होती है, आपका जो कंटेंट होता है, आप किसके साथ शेयर करना चाहते हो, किसके साथ शेयर नहीं करना चाहते हो, कितना शेयर करना चाहते हो, कब शेयर करना चाहते हो, ये सारी चीज़ें आपके कंट्रोल में रहे, तो दैट इज digital Privacy, जिससे कि आपका जो इन्फॉर्मेशन है वो लीक ना हो, कोई इसका मिसयूज़ ना कर सके। क्लियर? तो digital Privacy के कुछ प्रिंसिपल्स हैं जिससे कि आप जो है digital Privacy को इंप्रूव कर सकते हैं। तो जैसे डेटा मिनिमाइजेशन। डेटा मिनिमाइजेशन कहने का मतलब है कि जो भी डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है या फिर जो भी वेबसाइट्स होती हैं वो कम से कम डेटा जो है कस्टमर से लें, यानी कि आपसे जब कम से कम डेटा लेंगे तो आपका जो डेटा है वो अगर लीक भी होता है तो कम से कम डेटा ही लीक होगा, जिससे उसका कोई मिसयूज़ ना हो पाए। क्लियर? देन है ट्रांसपेरेंसी, यानी कि आपका डेटा क्या लिया जा रहा है, कहाँ यूज़ किया जा रहा है, उसको सही तरीके से यूज़ किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा, उसके बाद वो डेटा डिस्पोज हो रहा है, डिलीट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये सारी चीज़ों पे जो है वहाँ पे ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। एक्यूरेसी, यानी कि डेटा एक्यूरेट हो, आपका डेटा आप ही का हो। देन सिक्योरिटी, यानी कि सिक्योर हो, कोई उसका मिसयूज़ ना कर सके या फिर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर वो डेटा कलेक्ट करे तो वो उस डेटा का कोई भी मिसयूज़ ना करे। तो ये जो है digital Privacy को लेकर कुछ प्रिंसिपल्स हैं। तो digital Privacy में ही बहुत सारी कॉम्प्लेक्सिटीज़ हैं, यानी कि Privacy इशू को लेकर बहुत सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से Privacy खतरे में आ जाती है, Privacy नहीं रह जाती है। जैसे कि प्रोलिफरेटिंग डिवाइसेज, यानी कि आज के टाइम पे क्या हो गया है कि आप मोबाइल भी यूज़ करें तो वहाँ पे भी अपनी इन्फॉर्मेशन रखते हो, आप स्मार्ट वॉच लगा रहे हो वहाँ पे भी अपनी इन्फॉर्मेशन रखते हो, लैपटॉप डेस्कटॉप यूज़ कर रहे हो वहाँ पे भी अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर कर लेते हो, यानी कि आप जो है मल्टीपल डिवाइसेस में आप लॉगिन करके रखे हो, तो इससे क्या होता है कि बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपकी इन्फॉर्मेशन कहीं से भी लीक हो जाए, क्योंकि आप हर जगह मैनेज नहीं कर पाते हैं।
वॉच, स्मार्ट वॉच में भी मैनेज करें, मोबाइल में भी मैनेज करें, लैपटॉप में भी मैनेज करें, डेस्कटॉप में भी मैनेज करें, कॉलेज में जा रहे हैं, फिर साइबर कैफ़े में जा रहे हैं वहाँ पर मैनेज करें, किसी दोस्त का अपने डिवाइस यूज़ कर लिया उसमें लॉगिन कर लिया तो वहाँ पर मैनेज करें। तो ये, ये जो है कहीं ना कहीं Privacy इशू को लेकर जो है यहाँ पे खतरा रहता है। इंक्रीजिंग मेंटेनेंस कॉस्ट, यानी कि आज के टाइम पे हर चीज़ें ऑनलाइन है, हर चीज़ ऑनलाइन है, तो सबको मैनेज करना, सारी चीज़ों को जो है सही तरीके से मॉनिटर करने में जो कॉस्ट आता है उसका भी जो है यहाँ पे इशू है एक तरीके से कि जिसकी वजह से Privacy खतरे में आ जाता है। जैसे कि अभी एंटीवायरस होता है, एंटीवायरस जो है वो आपको हेल्प करता है डिफरेंट डिफरेंट वायरस से बचाने के लिए, जो कि आपका डेटा मिसयूज़ कर सकते हैं या फिर करप्ट कर सकते हैं आपके डेटा को। लेकिन क्या है, वो एंटीवायरस कॉस्टली होता है, उसको जो है लोग परचेज नहीं करते हैं, नॉर्मली लोग ऐसे यूज़ करते रहते हैं। No visibility of to all data, यानी कि लोकेशन क्या है डेटा का, नेचर क्या है, क्या सेंसिटिविटी है डेटा का, इस पर कोई विजिबिलिटी है ही नहीं, यानी कि कोई भी ट्रैकिंग नहीं है कि वो डेटा कहाँ जा रहा है, कैसे यूज़ किया जा रहा है, उस पर कोई भी इंफॉर्मेशन हमारे पास नहीं होती है। ये भी कॉम्प्लेक्सिटी है Privacy इशू का। Ever increasing scale of data, यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो इंक्रीजिंग स्केल है वो बढ़ता चला जा रहा है डेटा का, यानी कि पहले जो है आप देखते होंगे कि फेसबुक पे कुछ ही लोग अवेलेबल थे, आज जो है लाखों करोड़ों लोग फेसबुक चलाते हैं, तो वहाँ पे बहुत सारा डेटा अवेलेबल है। यूट्यूब पे करोड़ों वीडियोज़ अवेलेबल है, या फिर किसी और वेबसाइट पे चलिए बहुत सारा डेटा अवेलेबल है, तो उनको मैनेज करना कहीं ना कहीं जो है यहाँ पे प्रॉब्लम की बात आ जाती है। तो इतने सारे डेटा को मैनेज करना, उनको उनकी Privacy को मॉनिटर करना जो है वहाँ पे प्रॉब्लम आती है। अनऑथराइज सेकेंडरी यूज़, यानी कि उस डेटा का जो भी डेटा जो है शेयर किया जा रहा है, ऑनलाइन अवेलेबल है, उसका जो अनऑथराइज यूज़ किया जा रहा है उसको भी मॉनिटर करने में यहाँ पे इशूज़ आते हैं, क्योंकि क्या पता कौन यूज़ कर रहा है, कहाँ पे यूज़ कर रहा है, कैसे यूज़ कर रहा है, तो वो भी जो है मॉनिटर हो नहीं पाता है। तो इस वजह से जो है कहीं ना कहीं ये भी Privacy इशूज़ में एक कॉम्प्लेक्सिटी आती है। नेक्स्ट टॉपिक है GDPR। GDPR यानी कि जनरल डेटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन। ये क्या है, एक तरीके का गाइडलाइंस है किसके ऊपर कि पर्सनल इन्फॉर्मेशन को कैसे कलेक्ट करना है, कैसे प्रोसेस करना है। ये यूरोपियन यूनियन में जो लोग रह रहे हैं वहाँ पे एप्लीकेबल होता है। तो GDPR यानी general data protection regulation is a legal framework that set guidelines for the collection and processing of personal information from individuals who live in the European Union. तो यूरोपियन यूनियन में जो भी इंडिविजुअल्स रह रहे हैं उनसे डेटा कैसे, पर्सनल इन्फॉर्मेशन कैसे कलेक्ट करना है, कैसे उसको प्रोसेस करना है, उस पर ऊपर जो है एक गाइडलाइन बनाई गई है, उसको क्या कहते हैं, GDPR यानी कि general data protection regulation. The regulation applies regardless of where website are based, यानी कि यहाँ पे ये नहीं है कि यूरोपियन यूनियन में ही आपका वेबसाइट है तो फिर आप जो है आप पे ऊपर एप्लीकेबल होगा, नहीं, आपका वेबसाइट कहीं पे भी अगर कहीं से भी हो, चाहे इंडिया का वेबसाइट हो, चाहे अमेरिका का वेबसाइट हो, चाहे कहीं और का वेबसाइट हो, अगर वो यूरोपियन यूनियन के इंडिविजुअल यूज़ कर रहे हैं, उनसे आप डेटा ले रहे हो तो आप पे एप्लीकेबल होगा। It must be headed by all sites that attract European visitor, यानी कि ये सभी पे लगेगा। क्लियर, जो अट्रैक्ट करता है यूरोपियन विजिटर्स को, even if they don't specifically market goods और services to EU residents, यानी ईयू रेजिडेंट्स के लिए आप जो है मार्केट गुड्स और सर्विसेज की मार्केटिंग करते हो चाहे ना करते हो, आपके ऊपर एप्लीकेबल होगा अगर आप यूरोपियन यूनियन के विजिटर्स को अट्रैक्ट करते हैं तो। तो ये जो है 2016 में GDPR जो है अडॉप्ट किया गया था ईयू द्वारा और उसके बाद फिर मई 2018 से ये इफेक्टिव हुआ। क्लियर? तो GDPR sets out seven principle for the lawful processing of personal data. तो GDPR में सेवन प्रिंसिपल्स जो है वो सेट किए गए थे जिससे कि एक लॉफुल प्रोसेसिंग किया जा सके personal data का। Processing include the collection, organisation, structuring, storage, alteration, consultation, use, communication, combination, restriction, eraser और डिस्ट्रक्शन ऑफ personal data. तो ये जो प्रोसेसिंग है, यानी कि जो GDPR गाइडलाइंस है उसमें जो प्रोसेसिंग होती है personal data की, उसमें ये सारी चीज़ों को इंक्लूड किया जाता है। चाहे आप कलेक्ट कर रहे हो, चाहे ऑर्गेनाइज कर रहे हो, चाहे उसको स्ट्रक्चरिंग कर रहे हो, उसको स्टोर कर रहे हो, एल्टर कर रहे हो, कंसल्टेशन ले रहे हो, यूज़ कर रहे हो, कम्युनिकेट कर रहे हो, कॉम्बिनेशन दे रहे हो, कर रहे हो, रेस्ट्रिक्शन लगा रहे हो, इरेज कर रहे हो या फिर डिस्ट्रक्ट कर रहे हो personal data को, तो उन सब पे जो है ये GDPR गाइडलाइंस वहाँ पे एप्लीकेबल होती हैं। तो सेवन प्रिंसिपल्स कौन कौन से हैं? सबसे पहले प्रिंसिपल है लॉफुलनेस, फेयरनेस एंड ट्रांसपेरेंसी, यानी कि जो भी आप डेटा यूज़ कर रहे हो वो लॉ के अकॉर्डिंग हो, फेयरनेस हो यानी सही डेटा हो और ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए डेटा में। पर्पज़ लिमिटेशन, यानी कि यहाँ पे ये नहीं कि कुछ भी आप जो है डेटा कलेक्ट किए चले जाए, जो पर्पज़ है उसी के अकॉर्डिंग आप डेटा जो है वहाँ पे कलेक्ट करोगे। डेटा मिनिमाइजेशन, कम से कम डेटा जो है आपको इन्फॉर्मेशन लेनी है यूरोपियन यूनियन के जो इंडिविजुअल्स हैं उनसे कम से कम डेटा जो है यूटिलाइज करना है। एक्यूरेसी यानी कि एक्यूरेट डेटा जो है आपको रखना है। स्टोरेज लिमिटेशन यानी कि यहाँ पे क्या होता है कि टाइम पीरियड फिक्स कर दिया जाता है कि आपको छः महीने के लिए, एक साल के लिए आपका डेटा स्टोर किया जाएगा, उसके बाद डिलीट कर जाएगा। तो स्टोरेज लिमिटेशन होनी चाहिए कि कितना डेटा आप जो है स्टोर कर सकते हो, कितने दिनों तक स्टोर कर सकते हो। इंटीग्रिटी एंड कॉन्फिडेंशियलिटी यानी कि सिक्योरिटी की बात हो रही है यहाँ पे, तो सिक्योरिटी भी होनी चाहिए, नहीं कि आपके पास आपका हमारा डेटा चला गया और आप उसको सिक्योर नहीं करके रखे हो, आपका डेटा कोई और चुरा के लेके चला गया आपके यहाँ से, तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। अकाउंटेबिलिटी यानी कि अगर डेटा का कोई मिसयूज होता है तो वो अकाउंटेबिलिटी वेबसाइट ऑनर की होगी, जिसने personal data कलेक्ट किया है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। तो ये सेवन प्रिंसिपल्स हैं GDPR में जहाँ पे प्रोसेसिंग ऑफ personal data के ऊपर एप्लीकेबल होता है यूरोपियन यूनियन के लोगों पर। यानी कि अगर कोई भी वेबसाइट चाहे कहीं का भी हो वो यूरोपियन यूनियन के इंडिविजुअल को अट्रैक्ट करता है, उनसे पर्सनल इन्फॉर्मेशन लेता है, तो उसकी डेटा प्रोसेसिंग पर ये गाइडलाइंस एप्लीकेबल होती हैं। नेक्स्ट टॉपिक है personal data. Personal data क्या होता है? ये टर्म से ही क्लियर है कि आपसे रिलेटेड डेटा जो होता है वो personal data कहलाता है। The GDPR defines personal data as any information relating to an identified or unidentifiable natural person, यानी कि किसी भी नेचुरल पर्सन को आ, से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन होती है वो चीज़ क्या कहलाती है, personal data कहलाती है। This cover any information that could lead to direct or indirect identification of a living individual, यानी कि कोई सा भी इंफॉर्मेशन जिससे किसी को आइडेंटिफाई किया जा सके वो personal data है। या वो आपका फेस रिकॉग्निशन हो सकता है, वो आपका थंब इंप्रेशन हो सकता है, क्लियर, वो आपका नाम हो सकता है, पोस्टल ईमेल एड्रेस हो सकता है, टेलीफोन नंबर हो सकता है, driving licence, bank account, credit card, passport, social security numbers, कुछ भी हो सकता है जिससे कि आपको आइडेंटिफाई किया जा सके, तो वो आपका जो है क्या होगा, वो personal data होगा। It it also includes under certain circumstances identifier such as biometric data, web cookies, mobile devices, IDs, other factor specific to physical, psychological, genetic, mental, economic, culture and social identity. यानी कि कोई भी फैक्टर जिससे आपको आइडेंटिफाई किया जा सके, चाहे वो आपका बायोमेट्रिक डेटा हो, चाहे आपका वेब कुकीज़ डेटा हो, चाहे आपके मोबाइल डिवाइसेस के आईडीज़ हो, जिनसे आपको आइडेंटिफाई किया जा सके, वो क्या कहलाता है, वो आपका personal data कहलाता है। जैसे कि ईमेल आईडी, आपकी ईमेल आईडी है वो भी personal data है, क्योंकि उस ईमेल आईडी से आपको आइडेंटिफाई किया जा सकता है। आपका टेलीफोन नंबर आपको आसानी से आइडेंटिफाई किया जा सकता है, क्रेडिट कार्ड नंबर आपको आइडेंटिफाई किया जा सकता है। तो कोई भी ऐसा इन्फॉर्मेशन, कोई भी ऐसी डिटेल जिससे कि किसी भी नेचुरल पर्सन को आइडेंटिफाई किया जा सके, वो उसका personal data कहलाता है। क्लियर? तो personal data क्लियर हो चुका होगा। तो इंपॉर्टेंस क्या है personal data का? तो सबसे पहली चीज़, helps in identification of the individual, individual को आइडेंटिफिकेशन में हेल्प करता है। Helps in verification of the individual, किसी को किसी इंडिविजुअल की वेरीफाई करना है कि हाँ वो वही पर्सन है, तो उसमें जो है ये personal data इन्फॉर्म जो है हेल्प करता है। टू अवेल एनी ऑनलाइन और ऑफलाइन सर्विसेज, कोई भी आपको ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन सर्विसेज चाहिए तो उसमें जो है आपको personal data का रिक्वायरमेंट होता है, क्योंकि आपके personal data, data से ही तो पता चलेगा कि जैसे अब आपने ऑनलाइन कोई, अ, परचेज किया फ्लिपकार्ट पे, अमेजोन पे, तो जब तक आप अपना ईमेल आईडी, अपना मोबाइल नंबर, अपना नाम, अपना एड्रेस नहीं दोगे, आपके घर पे प्रोडक्ट डिलीवर कैसे होगा? तो कोई भी ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन सर्विसेज अगर आप यूज़ करते हो तो उसके लिए आपको जो है personal data देना पड़ता है। तो ये अलग-अलग इंपॉर्टेंस होते हैं personal data का। So in digital privacy it is necessary to ensure that persons rights and freedoms are not being violated, यानी कि जो भी पर्सन्स के राइट हैं, जो भी उसके जो, अ, फ्रीडम है वो वायलेट ना हो digital privacy में, इस पर फोकस किया जाता है। Existential threat, आपने डायनासोर का तो सुना ही होगा कि आपने उस पर बहुत सारी मूवीज़ आपने देखी होंगी डायनासोर के ऊपर, लेकिन क्या वो आज आप रियल में देख सकते हैं? नहीं, क्योंकि वो एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, यानी कि उनका एग्जिस्टेंस ख़त्म हो चुका है। तो क्लाइमेट चेंज की वजह से कह लीजिए या फिर ज़्यादा डेवलपमेंट कहने की वजह से कह लीजिए, उनका जो एक्सटिंक्शन हो चुका है डायनासोर्स का, अब जो है उनका एग्जिस्टेंस नहीं रह गया। और धीरे धीरे ऐसे ही बहुत सारे लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स ऐसे हैं जो कि एक्सटिंक्ट होते चले जा रहे हैं, जिनका एग्जिस्टेंस खतरे में है। तो Existential threat कहने का मतलब क्या हो गया? A threat to a people's existence और सर्वाइवल। यहाँ पे पीपल्स की बात नहीं, यहाँ पे लिविंग थिंग और नॉन लिविंग थिंग दोनों हो सकते हैं, दोनों के ही एग्जिस्टेंस में जब खतरा आता है तो वही चीज़ Existential threat कहलाता है। An event that could cause human extinction और कर्टेल ह्यूमैनिटीज, यानी कि कोई भी ऐसा इवेंट जिसकी वजह से ह्यूमन एक्सटिंक्शन हो सकता है या फिर कर्टेल ह्यूमैनिटीज, यानी कि जो, अ, ह्यूमन है वो रिड्यूस हो सकती है, ह्यूमैनिटी जो है रिड्यूस हो सकती है किसी एक्सटेंट तक या फिर एक लार्ज नंबर ऑफ क्वांटिटी तक, तो उसको हम Existential threat कहते हैं, यानी कि एग्जिस्टेंस पे खतरा है। आज जो ह्यूमन बीइंग है हो सकता है कि आगे चल के कुछ सालों बाद ये ह्यूमन बीइंग रहेंगे ही नहीं इस धरती पे। क्यों? क्योंकि बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं, बहुत सारे ऐसे थ्रेट्स हैं आज के टाइम पे, उसी को हम Existential threat कहते हैं। Use to describe the threat to actual living as well as non living things, यानी कि जो लिविंग थिंग और नॉन लिविंग थिंग्स इस अर्थ पर हैं, उनको जो खतरा है, जिस चीज़ से खतरा है, उस खतरे की वजह से जो एग्जिस्टेंस हो सकता है उसको डिस्क्राइब करने के लिए Existential threat word use किया गया है। Existential threat का मतलब an existential threat can be a threat to existence of something, यानी कि किसी चीज़ की एग्जिस्टेंस के ऊपर जो खतरा होता है, जिनकी वजह से खतरा होता है किसी भी चीज़ की एग्जिस्टेंस पर, उसको हम क्या कहते हैं, Existential threat कहते हैं। अब ह्यूमन बीइंग का आप देख लीजिए, लिविंग थिंग और नॉन लिविंग थिंग जो भी अर्थ पे हैं, उनको नॉर्मली आज के टाइम पे किन चीज़ों से खतरा है, यानी कि किन चीज़ों से वो एक्सटिंक्ट हो सकते हैं, एग्जिस्टेंस ही उनकी खत्म हो जाएगी। तो उसमें से आपने पहले ही देखा होगा आजकल जो है यूक्रेन के साथ वॉर चल रहा है, तो उसमें न्यूक्लियर वॉर की बात होती है। तो न्यूक्लियर वॉर की वजह से अगर ये न्यूक्लियर वॉर होता है तो इस केस में लाखों करोड़ों लोग एक साथ मारे जाएंगे एक बार में। तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे ह्यूमन बीइंग की एग्जिस्टेंस पे जो है खतरा है, यहाँ पे जियोग्राफी पे खतरा है, कोई एक पूरा देश जो है यहाँ पे नष्ट हो सकता है, तबाह हो सकता है इस एक बार न्यूक्लियर वॉर अगर हो गया तो। तो यहाँ पे क्या है, एग्जिस्टेंस पे खतरा है। बायोटेक्नोलॉजी एंड जेनेटिक्स, अभी आपने कोविड का देखा पेंडेमिक, यहाँ पे क्या है, ये जेनेटिक्स तो था, ये जो है बायोलॉजिकल टेक्नोलॉजी तो थी जिसकी वजह से कोविड नाम का वायरस जनरेट हुआ और इसने लाखों करोड़ों लोग की जो है जान ले ली। तो ये पेंडेमिक, ये भी क्या है, ये भी Existential threat है। बायोटेक्नोलॉजी और जेनेटिक्स में जो डेवलपमेंट हो रहा है। एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जैसा कि आप देख रहे हो आज के टाइम पे हर चीज़ जो है ऑनलाइन हो जा रही है, हर चीज़ जो है रोबोटिक्स के फॉर्म में किया जा रहा है, हर चीज़ जो है ऑटोमेटिक हो जा रही है। तो इस केस में जो खतरा इन एआई से है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा। आप सपोज करिए जो कार होते हैं, जो ऑटोमेटिक कार्स होती हैं, वो ऑटोमेटिक ड्राइव कर रही हैं। अब उस कार से अगर एक्सीडेंट हो जाता है, ठीक है, तो एक्सीडेंट हो जाता है तो कौन जिम्मेदार होगा, वो मशीन या फिर वो ह्यूमन बीइंग या फिर जो प्रोग्रामर जिसने वो चीज़ डेवलप की थी। तो यहाँ पे क्या है, कहीं ना कहीं खतरा है। फजी लॉजिक का यूज़ किया जा रहा है, आप जो है मशीन लर्निंग का यूज़ किया जा रहा है, अगर उसमें कुछ बायसनेस आ जाती है तो फिर जिम्मेदार कौन होगा, उससे जो रिस्क होगा वो कौन होगा। और आपने रोबोट मूवी तो देखी होगी, उसमें ये चीज़ को दिखाया भी गया कि रोबोट्स जो है वो नेगेटिव पॉइंट से भी काम कर सकते हैं, गलत तरीके से भी काम कर सकते हैं और आगे चल के वो हो सकता है कि ह्यूमन बीइंग पे कंट्रोल करने लग जाएं। क्लियर। तो ये एआई है, तो इनसे भी जो है एग्जिस्टेंस पे खतरा है ह्यूमन बीइंग के। वहीं पे नेक्स्ट है क्लाइमेट चेंज। जैसा कि आजकल आप देख रहे हैं कि गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, ठंडी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, बारिश कहीं पे हो ही नहीं रही या फिर बारिश हो रही है तो बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, बाढ़ तबाही से जो है बाढ़ आ रही है, बहुत तबाही हो जा रही है, भूकंप आ रहे हैं। तो क्लाइमेट चेंज की वजह से ग्लेशियर जो है ज़्यादा पिघल रहा है। तो क्लाइमेट चेंज की वजह से भी क्या होगा कि एक दिन जो है अर्थ पर एग्जिस्टेंस जो है खत्म हो जाएगी, चाहे वो लिविंग थिंग हो चाहे नॉन लिविंग थिंग हो। तो ये सब क्या है, ये सब Existential threat है, यानी कि इन सब की वजह से एग्जिस्टेंस ही नहीं रहेगा किसी भी चीज़ का। तो इसको जो है कंट्रोल करना ज़रूरी है आज के टाइम पे। क्लियर। तो यहाँ पे बात हो रही है एआई से, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड कौन से वो पांच रिस्क हैं जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड हैं और जिसकी वजह से ह्यूमन बीइंग की एग्जिस्टेंस पे, लिविंग थिंग की एग्जिस्टेंस पे जो है वहाँ पे खतरा हो सकता है। तो नॉर्मली फाइव टाइप के रिस्क हो सकते हैं, privacy, bias, inequality, safety and security. देखिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, पूरा डेटा आज के टाइम पे अगर आपका देख लें, हमारा डेटा देख लें, तो सब कुछ ऑनलाइन है। आप मैक्सिमम डेटा अपने जीमेल पे रखते होंगे, आप यूट्यूब पे वीडियोस डाल रहे हैं, या फिर आप जो है फेसबुक पे अपना फ़ोटो डाल रहे हैं या फिर कुछ और चीज़ें डाल रहे हैं तो आपका डेटा, आप मार्कशीट है, मार्कशीट को स्कैन करके जीमेल पे रख रहे हैं, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरे तो वहाँ पे आप अपलोड कर दे रहे हैं, तो हर डिटेल आपका जो है ऑनलाइन अवेलेबल है। तो यहाँ पे अगर डेटा चोरी हो गया तो कहाँ से इशू आएगा। फेसबुक पे आप देखते हैं आए दिन जो है किसी फेक अकाउंट से आपका डेटा चोरी कर दिया जाता है, आपके अकाउंट को हैक करके आपके अकाउंट से आपके फ्रेंड से पैसा मांगा जाता है। तो ये क्या है, ये Privacy इशू है। बायसनेस, यहाँ पे क्या है कि आप चाहते कुछ और थे लेकिन रिजल्ट कुछ और आ रहा है। तो बायसनेस, डिसीजन मेकिंग, जो रोबोटिक्स होते हैं, जो रोबोट होते हैं, उनमें क्या है फजी लॉजिक और मशीन लर्निंग के जरिए जो है आंसर्स आते हैं। अब उसमें अगर बायसनेस हो गया, गलत आंसर दे रहा है तो रिस्पॉन्सिबल कौन होगा। इनइक्वालिटी, बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन हैं जो कि गलत सॉफ्टवेयर का यूज़ करके अपना काम करते हैं प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए। तो ये क्या है, ये इनइक्वालिटी है, हर जगह एक जैसा नहीं है आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी। सेफ्टी वाला इशू है और सिक्योरिटी की इशू यहाँ पे है। तो ये पांच टाइप के जो है रिस्क हैं जो एसोसिएटेड है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से। तो इनको अगर आप ब्रॉडली डिस्क्राइब करें तो सबसे पहले क्या है, lack of AI implementation traceability, यानी कि यहाँ पे क्या है कि जो बहुत सारे अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को अपने यहाँ पे इंप्लीमेंट करते हैं, तो उसको ट्रेस करना जो है बहुत कठिन काम है। जैसे कि एक मैकेफे एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है, मैकेफे ने क्या किया, उन्होंने स्टडी किया तो 80% एंटरप्राइज एम्प्लॉयज़ ऐसे हैं जो कि non approved software as a service use करते हैं, अपने यहाँ पे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो है वो यूज़ करते हैं, जिससे कि उनकी प्रोडक्टिविटी क्या हो, इंक्रीज हो। अब डिपार्टमेंट जो है इसकी जगह पे वो जो है क्लाउड बेस्ड सिस्टम को परचेज कर सकती है जिसमें एआई कंपोनेंट होता है, लेकिन वो लोग नॉन अप्रूव्ड एसएएस यानी software as a service application use कर रहे हैं। तो ये ट्रेस नहीं किया जा रहा है, तो ट्रेस नहीं किया जा रहा है तो इसकी वजह से आगे चल के कुछ ना कुछ रिस्क हो सकता है। क्लियर। तो ये जो है एक इशू हो गया। वहीं पे दूसरा इशू क्या है, introducing program bias into decision making, यानी कि जो डिसीजन मेकिंग होता है एआई सिस्टम में वो क्या है, डेटा सेट पे होता है। डेटा सेट को ट्रेन किया जाता है और उसी के बेसिस पे जो मशीन होता है, जो रोबोट होते हैं वो कंपाइल करते हैं और उसके बेसिस पे वो डिसीजन मेकिंग देते हैं। तो कहीं अगर उस डेटा सेट में बायसनेस आ गई तो फिर आप जो है यहाँ पे इशूज़ आ सकते हैं, प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं। नेक्स्ट जो इशू है that is data sourcing and violation of personal privacy. यहाँ पे क्या है, personal privacy, global data sphere, एक रिकॉर्डिंग, एक जो है स्टडी के तहत ग्लोबल डेटा स्फीयर जो है वो बताया गया है कि 175 जीटाबाइट, सोचिए एम बी जी बी उससे टी बी से ज़्यादा जीटाबाइट, 175 जीटाबाइट यानी कि 175 ट्रिलियन गीगाबाइट जो है 2025 तक जो है डेटा, ग्लोबल डेटा स्फीयर हो सकता है। ग्लोबल डेटा स्फीयर कहने का मतलब है कि जो डेटा ऑनलाइन अवेलेबल होते हैं, तो इतना बड़ा अमाउंट, और इसको जो है आसानी से जो कंपनीज हैं उनके पास ये डेटा अवेलेबल होता है, वो माइन कर सकती हैं, मैनिपुलेट कर सकती हैं, उसको मैनेज कर सकती हैं। अगर कहीं पर यहाँ पे जो है कस्टमर का डेटा एक्सपोज हो जाता है या फिर एम्प्लॉय का डेटा ऑनलाइन एक्सपोज हो जाता है तो ये पर्सनल Privacy उनके डेटा जो कि आजकल खासकर होता है, लोगों के ट्विटर अकाउंट हैक हो जाते हैं, यूट्यूब के वीडियोस जो है आप कहीं पे भी डाउनलोड कर सकते हैं, फेसबुक पे जो है आपका फ़ोटो कोई और यूज़ कर रहा है, आपका फेसबुक हैंडल कोई और यूज़ कर रहा है, तो ये क्या है, ये Privacy इशूज़ हैं, ये personal data इशूज़ हैं और इसको जो है मैनेज करना ज़रूरी है। और ये क्या है, ये थ्रेट है, ये थ्रेट है क्योंकि इसको अभी कंट्रोल नहीं किया जा पा रहा है। वहीं पर फोर्थ है black box algorithm and lack of transparency.
ब्लैक बॉक्स एल्गोरिथम यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि बहुत बार ऐसी चीज़ें होती हैं कि जो रोबोटिक्स में या फिर एआई में आंसर निकल के आता है, डिसीजन मेकिंग आउटपुट आता है और उस आउटपुट का जो है कोई रीज़न नहीं होता, कोई जस्टिफिकेशन नहीं होता है कि उस मशीन ने वो आंसर क्यों दिया। क्लियर। जैसे कि आप एटीएम मशीन पे जाते होंगे, एटीएम मशीन पे कभी ट्रांजैक्शन फंस जाता है, कभी ट्रांजैक्शन नहीं फंसता, तो आप कहते हो सिस्टम एरर। अब वो सिस्टम एरर क्यों आया उसका जस्टिफिकेशन किसी के पास है ही नहीं। आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरते हैं, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरते हैं तो बहुत सारे एरर आते हैं, सर्वर स्लो हो जाता है या फिर कोई और रीजन होता है जिसकी वजह से फॉर्म ओपन नहीं हो रहा है, तो वहाँ पर पता ही नहीं है कि क्यों ये दिक्कत आ रही है। तो यहाँ पर ये जो है ब्लैक बॉक्स, ऐसे एल्गोरिथम को क्या कहते हैं, ब्लैक बॉक्स कहते हैं, यानी कि जिसका जस्टिफिकेशन है ही नहीं उस एल्गोरिथम का कि ऐसा प्रेडिक्शन आया क्यों। The primary purpose of many AI system is to make prediction and such as the algorithm can be so inordinately complex that even those who created the algorithm cannot thoroughly explain how the variable combined together to reach the resulting prediction। यानी कि जो एआई ने प्रेडिक्शन किया है वो प्रेडिक्शन क्यों किया है इसका जस्टिफिकेशन जो प्रोग्रामर होता है उसके पास भी नहीं होता है। अब सपोज कि कोई बैंकिंग कस्टमर है, उसने उसको एआई ने रिजेक्ट कर दिया, क्यों? क्योंकि एआई को लगा कि कस्टमर क्रेडिट वर्थनेस नहीं है, यानी कि कोई बैंकिंग कस्टमर है वो गया लोन लेने गया और एआई से जहाँ पे चेक किया गया उसकी क्रेडिट वर्थनेस को तो उसने रिजेक्ट कर दिया। तो अब ये कंपनीज जो है इस चीज़ को जान ही नहीं सकती कि क्यों इसने क्यों रिजेक्ट किया, ठीक है, क्यों, वो एक्सप्लेन वाई ये पॉसिबल ही नहीं है। तो ये ब्लैक बॉक्स एल्गोरिथम है और लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी, यानी कि यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी नहीं हो पा रही है इतनी एआई में, तो उस पर जो है काम करने की जरूरत है। अगर काम नहीं होगा तो कहीं ना कहीं ये थ्रेट है एक तरीके का। और वहीं पे लास्ट आप कह सकते हैं अनक्लियर लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी कि एआई के केस में अभी भी जो है लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी अनक्लियर है कि किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, एआई की होगी यानी कि जो रोबोट है जो बनाया गया है एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उसकी होगी, या फिर ह्यूमन बीइंग की होगी, जो प्रोग्रामर है, जो सिस्टम डेवलपर है, जो कंपनी है जो उस, उस एआई को यूज़ कर रही है, कौन करेगा। एआई सिस्टम क्या है, वो फजी एल्गोरिथम और मशीन लर्निंग के जरिए जो है वो डिसीजन मेकिंग करती है। क्लियर। आपने देखा होगा सेल्फ ड्राइविंग का 2018 का केस है, वहाँ पे सेल्फ ड्राइविंग कार जा कार थी, उसने जो पेडिस्ट्रियन पे एक आदमी चल रहा था उसको जो है उसने हिट किया और उसकी डेथ हो गई। अब इस केस में जो कार में ह्यूमन बैकअप ड्राइवर था उसको सजा सुनाई गई कि वो रिस्पॉन्सिबल था। क्यों? क्योंकि एआई सिस्टम फेल हुआ। एआई सिस्टम फेल होने की वजह से उस पर्सन को जो है सजा सुनाई गई। तो यहाँ पे लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी थी, उस एआई सिस्टम की थी कि उस ह्यूमन बीइंग की थी? अगर ह्यूमन बीइंग की थी तो एआई सिस्टम का यूज़ क्यों किया, क्यों जो है उसको सेल्फ ड्राइविंग कार कहा गया? क्लियर। अगर एआई की थी तो ह्यूमन बीइंग को जो है वहाँ पे पनिशमेंट नहीं होनी चाहिए थी। तो लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे अभी भी अनक्लियर है कि एआई को, एक एआई को जो है गुनहगार माना जाएगा या फिर ह्यूमन बीइंग को गुनहगार माना जाएगा। तो ये कुछ थ्रेट्स हैं जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड हैं, चाहे वो ट्रेसेबिलिटी को लेकर हो, चाहे वो डिसीजन मेकिंग में बायसनेस को लेकर हो, चाहे personal data की Privacy से लेकर हो, या ट्रांसपेरेंसी और ब्लैक बॉक्स एल्गोरिथम को लेकर हो, या फिर लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेकर हो। ये थ्रेट्स एसोसिएटेड हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के आज के टाइम पे भी, और इन पर काम करना ऑर्गेनाइजेशन के लिए बहुत ज़रूरी है। Wish you all the best, keep watching.